जैस्री राधे दोस्तों केपी कीवानी चैनल में आपका स्वागत है रोजाना रासीफल से सम्मंधे सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल केपी कीवानी को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दामपत्य जीवन, फ्रेम सम्मंध को लेकर कोई भी परसानी है तो हमें मैसेज के जरूर बताएं आपकी जरूर मदद की जाएगी अगर आपको अपनी साधी के बारे में जानना है कि आपकी साधी कब होगी तो अपना जनम दिन बताएं आपकी जरूर मदद की जाएगी पीज अधूरी जानकारी ना दे इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी अगर आप लब मैरेज को लेकर भवस्वानी पाना चाहते हैं तो अपना और अपने पार्टनर का जनम दिन कमेंट बॉक्स में बताएं हम आपको आपकी जानकारी जरूर देंगे कि आपके लब मैरेज होगी अत्वार नहीं होगी यह जानकारी आपको मुलांग के हिसाब से दी जाएगी इसके अलाबा साधी से सम्मंद जानकारी आपको जनम दिन के हिसाब से दी जाएगी कुणली के अनुसार से इसमें मामली बदलाव हो सकता है अगर जबाब देने में देरी होती है तो आप निरास और हतास बिलकुल ना हो क्योंकि आपको जबाब जरूर दिया जाएगा दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी कुणली बनी हुई है तो आपकी पी कीवानी से समपर कर कुणली डिखवा सकते हैं हम आपको आपकी जानकारी जरूर देंगे कि आपकी साधी कब होगी अगर कुणली में ग्रहतसा अंकित हो तब अन्यथा बिसेश कुनली बनवानी पड़ती है, इसमें आपको साधी से सम्वंधित सभी जानकारी प्राप्त हो जाती है, कि आपकी साधी कब होगी, कहा होगी, कैसे होगी, किस से होगी, किस नाम से हो सकती है, किस रासे से करनी चाहिए, आपकी जीवन साथी का रंग रूप, सरूप, स आपको कुंडली बना कर दी जाएगी इसके लिए आप 8521-835670 इस नंबर पर WhatsApp मेसेज कर सकते हैं या आप कॉल कर सकते हैं नंबर एक बर और धुरा देता हूं 8521-835670 इसके अलाबा आप संचार के सभी माध्यमों से KP कीवानी से जोड़ सकते हैं दोस्तों आपको यह भी बत आना चाहूंगा कि अगर आपकी साधी तैव हो चुकी है तो अपनी कुंडली मिलान अवस्य करा लें सास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि भकुर्दोस नारी दोस और मांगलिक प्रभाव में साधी नहीं करनी चाहिए जातकों की तो अगर आपकी साधी तैव हो चुकी है अपने नजदी के किसी प्रकांट पंडित्वा जोतिस से सलाह लेकर कुंडली मिलान अवस्य करा लें और यह जानकारी प्राप्त कर लें कि आप और आपका जीवन साथी नारी दोस से मुक्त है अथुआ भकुट दोस से मुक्त है कई जोतिस भकुट दोस और नारी दोस में कुछ वैदिक उपाई बताते हैं जिने करने से नारी दोस और भकुट दोस का प्रभाव कम होता है हालां कि पूरी तरह से यह खत्म नहीं होता है तो ऐसे में जातकों को सलाह दी जाती है कि नारी दोस और भकुट दोस में साधी नह करनी चाहिए, आपके पिकीवानी से भी समपर कर, अपनी कुंडली मिलान करवा सकते हैं, मामली सुल्क पर, हम आपको कुंडली मिलान कर, पूरी जानकारी देंगे, कि आपके साधी हो सकती है, और कितने गुण मिल रहे हैं, पैवाईक्स जीवन आप दोनों का कैसा रहेगा तो आज मैं आपको उन राशियों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनकी साधी जन्वरी 2025 में होने वाली है तो आईए जानते हूं राशियों के बारे में यह जानकारी आपको ग्रहगोचर की स्थिति और प्रकांट पंडित की भविश गन्ना की अनुसार दी जा रही है अगर जानकारी देने में अपने अनुज्यानी की मुझसे कोई गल्ती हो जाती है तो किरप्रा मुझे छमा कर दीजेगा मेरी कोशिस आपको सत्य और सही जानकारी देने की ही रहती है अगर आपको सलाह अत्वा परामर्स देना चाहते हैं तो अवस्दे आपकी परामर्स और सलाह का मुझे इंतजार रहता है तो आएए अब आगे बढ़कर यह जानकारी प्राप्त करते हैं तो आगे बढ़ने से प बहुत बातों का ध्यान रखना पड़ता है, सास्त्रों में यह बताया गया है कि इन्यमों के पालन करने से कन्या या वर्व दोनों ही स्वभग्यवती जीवन जीता है, तो अगर आपको यह जानकारी प्राप्त नहीं है तो आईए बारी बारी से जानते हैं, जैसा कि आप सब या लड़के की सादी में कोई दिक्कत ना हो, आईए बारी बारी से जान लेते हैं, तो दो कन्या का विवा एक समय कभी नहीं करना चाहिए, कई बार ऐसा देखा जाता है कि दो लड़कियों की सादी एक ही बार कर दी आती है, कि रिन्तु सास्तर में ऐसा निसेद है, एक कन कन्या के विवाह के अनंतर पुत्र का विवाह हो सकता है लेकिन पुत्र विवाह के अनंतर पुत्री का विवाह छे महिने तक नहीं करनी चाहिए। यह साथ्रों में ऐसा वरजित है समान गोत्र और समान प्रवरवाली कन्या के साथ भी विवाह निसेद है यानि की एक ही गोत्र में लड़के और लड़की के साथी नहीं करनी चाहिए बिवाह में छीक का दोस्त नहीं होता है तो अगर आप कोई सुब कारी करते हैं और उस समें छीक आजाती है, तो ऐसा माना जाता है कि या सुब नहीं होता है, कि explicit का दोस्त नहीं होता है, तो अगर ऐसी सिति पैदा हो तो भगवान स्रीशिव और भगवान स्री हरिविष्णू का नाम स्मरण कर उन पर छोड़ दें। इसके अलाबा चतूरदसी और नवमी भी निसेद है। यानि कि सस्टी, अस्टिमी, दस्मी, अर्थिपता, सुकलपक्च की और चतूरदसी, नवमी इन दीनों में साधी नहीं करनी चाहिए। चाहे विवाह मुवर्थ कितना भी सुब क्यूं नहीं हो। कन्या कैसी होनी चाहिए तो कन्या आधिक अंग वाली नहीं होनी चाहिए, ज्यादा बोलने वाली भी नहीं होनी चाहिए और नहीं वह रोगनी होनी चाहिए। विवाह में सपिंड, विचार, गोत्र, आधिका विचार करना चाहिए। इस्तरियों के लिए गुरुबल और पुरुषों के लिए रभीबल देख लेना चाहिए। इस महिने में साधी करनी चाहिए तो माग, फागुन, बैसाक, अगहन, जेट, असाठ इन महिनों में साधी करने से कन्या स्वभाग्यवती होती है। नच्चत्र की बात करे तो रोजिनी, उत्रा, रेवती, मुल, स्वाती, मिर्गसरा, मघा, अनुराधा, हस्त्र ये नच्चत्र विवाह में सुभ माने जाते हैं। इन नच्चत्रों में साधी करनी चाहिए। बिवाह में सौर मास गरहन करना चाहिए, सौर मासों बिवाद हो यज्यादों सावनस मता, अबदिके पृत्तकारे चोचांद्रों मास से प्रसस्यता, ब्रहस्पति सुक्र, बुद्ध और सोम इनवारों में कन्या की साधी करने से कन्या सभग्यवती होती है, इसलिए हमेशा स सौम बार, बुद्ध वार, सुक्र बार और गुरु बार, इन दिनों में ही लड़की की साधी करनी चाहिए, आईए अब आगे बढ़ते हैं, तो जो इस्तरी या पुरुष, या लड़के या लड़की की साधी में देरी होती है, तो उसके मुख्य कारण क्या है, और उसे क ऐसे दूर कियाता सकता है, तो दोस्तों आपको बता दूँ कि लड़की के साधी के जो कारक हैं, वो गुरु माने जाते हैं, और लड़कों के स्टरी सुक या विवाज सुक के कारक सुकर माने जाते हैं, गुरु के मजबूत रहने से साधी जल्द हो जाती है, शुक्र के गुरुवार का दिन विशेश महत्व है, गुरुवार का दिन भागवान स्रीहरी विश्नु को भी समर्पित है, इस दिन गुरुवार का ब्रत करना चाहिए। कि लड़कियों को गुरुवार के दिन ब्रत अवस्य ही करनी चाहिए। इस ब्रत में खाने में पीले रंग का खाना ही खाएं, जैसे चने की दाल, पीले फल, केले खाने चाहिए। गुरुवार के दिन करना स्रिष्ट कर होता है, साधी में समस्त बाधा दूर हो जाती है। इसके लिए प्रती दिन सिविलिंग पर कच्चा दूद, बिलपत्र, अक्षत, कुम-कुम आदी जरूर चड़ा है। अब आईए आप जानते लड़कों की साधी के कारक, तो सुक्र को माना गया है, सुक्र के मजबूत रहने से साधी स्चीगर होती है। शुक्र को कैसे मजबूत किया जाए, तो सुक्र को मजबूत करने का सबसे सरल उपाए है, सिवजी और मापार्वती की सच्चे दिल से पूजा करें। इसके लिए आप सुमबार को सिवजी को सफेद, फूल, कच्चा दूद, अधी अर्पित करें। इसके अलावा सुमबार और सुक्रवार के दिन सफेद कपड़े पहनें, सुक्रवार के दिन भी सिवजी की पूजा करना पिसेष फलदाई होता है। अगर आप सच्ची सर्धा से सिव जी की विशेश पूजा करते हैं तो सुक्र जरूर मजबूत होगा क्योंकि सुक्र के जो गुरू है वो सिव जी हैं तो सिव को मजबूत करने से सुक्र, सिव की पूजा करने से सुक्र स्वताही मजबूत हो जाता है और आपके साधी में समस्त बाधाएं दूर हो जाती तो यह जानकाई उन लड़कों के लिए है जिनकी साधी में तेरी हो रही मेंसरासी के जात्कों के साधी के योग 22 बर्से बनने लगते हैं मींसरासी के जात्मों के गुरू और राहू दोनों ही मजबूत हैं इस वर्स और इसके चलते इनकी साधी की योग जनवरी महिने में परवल हैं जिन जात्मों के साधी नहीं हो रही है वो शिवजी की विसेश पूजा करें इसके लिए सूमबार और सनिवार को जल में काले ति नाम चेहुनी के संभावना रहती है हाला कि कुम्ब करक और धनू रासी से अगर आप विवाह करते हैं तो यहाँ आपके लिए सुभ रहने वाला है अगली रासी ब्रसव है तो ब्रसव रासी के जात्कों के साधी के योग तैसमे बरसे बनते हैं गुरू के मजबूत रहने से यह योग बन रहा है लड़कियों के लिए जबकि लड़कों के लिए राहू का मजबूत होना अत्वा राहू के दृष्टी होना साधी के योग बना रहा है ऐसा हो सकता है कि सुकर के मजबूत रहने से भी साधी की युग बन रहे हैं तो साधी का महिना भी जनवरी महिना ही है ब्रसबरासी के जाकों के लिए अगर सिग साधी करना चाते तो मंगलवार को हनमान जी को लाल फूल चड़ाए इनके अराध्य देब हनमान जी है तो हनमान जी की पिसेश पूजा आर्चना कर बंगल वार को हनमान जग का व्रत रख सकते हैं या रख सकती हैं लाल पूल चड़ा है लाल चीजों का सेवन इस दिन ना करें मंदिन में जाकर पठाइब परसाथ चड़ाकर परसाथ को गरीबों वह में प्रधान बितरन कर दें इस्परसाथ को बिलकुल है ना खाएं इसके इलावा दिन भर ब्रत करें और रात्री काल में पूजा आरचना के बाद आरती के बाद आप बिना लहसन प्याज का दैनिक भोजन कर सकते हैं किस नाम से साधी हो सकते हैं तो टी एच पी नाम से उने के संभावना अधिक है अगर मकर रासी से आप साधी करते हैं तो यहाँ आपके लिए बहतर होगा तुला रासी तो तुला रासी के जातकों के साधी की योग बीसमें बरसे बनते हैं इनके साधी का महिना जनवरी होता है गुरुवार को दिन लड़कियों को टाय को चारा खिलाना चाहिए गरीबों में भूजन जाकर आने वाले समय में या अभी से ही सोम बार आप रख सकते हैं लड़के या सुक्रवार को इन दोनों में किसी एक दिन आप रख सकते हैं साधी की योग बनने लगते हैं तुला रासी के जातकों के लब मैरेज के संभाबना अधिक रहती है गौ मौत तो यानि कि जी एम इसी मकर रासी है तो इनके अराध्य देव जो है भगवान विष्णु है और इनके जो है रासी स्वामी गुरू है गुरू का मजबूत होना या गुरू के स्वामी के रहने के चलते लड़कियों के साधी किसमें बर से बनते हैं लड़कों के 24 में बर से बनते हैं तो मकर र यानि कि Y नाम के लड़की या लड़की से साधी होने की संभावना अधिक रहती हैं कुम्भ रासी और मीन रासी से अगर विवाह होता है यानि कि S G नाम के लड़के लड़की से आप विवाह करते हैं या लड़की है तो लड़के हैं तो लड़की से विवाह करते हैं तो यह आपके वबाइक जीवन के लिए सुभ रहने वाला है अगली रासी मीन रासी है तो मीन रासी के जात्कों के साधी के योग भी बन रहे हैं क्योंकि इनके रासी स्वामी गुरू है और अरादे देव भगवान बिश्णू है इसके चलते गुरू के मजबूत रहने के चलते और भगवान बिश्णू की विसेश किरपा के रहने के चलते गुरू के दरिश्टी हमेशा इनकी कुंडली के सब्तम भाव पर बनी रहती है इसके लिए कीस वर्से इनके साधी के योग बन लगते हैं जनवरी महिने में साधी के प्रवल योग हैं सीख विबाह के लिए बिश्णू जी के पूजा अर्चना करना आपके लिए इसफलदाई होगा SGV नाम से यानि कि कुंबरासी के लड़के लड़कियों से साधी करना आपके लिए बहतर होगा मेसरासी के जातकों से अगर आप विबाह करते हैं तो वैवाहिक जीवन आपका बेहदी सुद्रिट गुजरेगा दोस्तो इस वीडियो में बताई गई जानकारी जो 35 मानता और ध्रमकंतों से दी गई है हमारा उदेश महज़ा आपको सूचना पहुंचाना आपसे सूचना हे तू ही ले इसके अतरिक तगर आप इनको मानते हैं अपनाते थ्वा उप्योग करते तो आप इसके समेजिमार हैं आप चाहे तो केपी की वानी से संपर्क कर सकते हैं अत्वा आप अपने नजदीक एक से प्रकांट पने थ्वा जोतिस से सलाह लेकर अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं गुंडली में ग्रह दसा की अनुसार से इसमें मामली बदलाव हो सकता है इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डेस्वोड था अपने लिस्ट पर जाएं और अपनी रासी अनुसार वीडियो जरूर देखें तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी लाइक करें समेंट करें और सेर कर हमेरे जरूर बताए अगर आप मेरे चैनल पढ़ नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें मातारानी किरपास है आपके चेहरे पर हमें सामस्कान बनी रहे आप सौपरिवार स्वस्तेवन सुखी रहे आप सभी के प्यार और सुनिये के लिए आप सब कुई दैसे धन्दवात करता हूँ आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे इन्ही सुब कामनाओं के साथ आप से बिदा लेता हूँ कि जल्द एक नए वीडियो और एक नए जानकारी लेकर आपके समख छाजिर रहूँगा तब तक के लिए मुझे इजाज़त दे आप जहां रहे मस्त रहे स्वस्त रहे माता रानी किरपा बने रहे नमस्कार जैसरा दोस्तो जैसरी कृष्णा जै माता दी जै वाहिगरू